Anokha post. Sahibganj Ganga घाट से गंगा के रास्ते यात्री जहाज से यात्रा करना अब लोगों के लिए सुखद होने के साथ साथ और ज़्यादा सुरक्षित होने वाला है। यहां से लोगों के लिए मलेशिया में निर्मित न्यू फ्रंटियर तीन यात्री जहाज का परिचालन सोमवार से शुरू होने जा रहा है। यह जहाज पूर्णतः वातानुकूलित होने के साथ साथ तकनीकी दृष्टिकोण से भी पूर्णतः सुरक्षित बनाया जा रहा है, जिसमें 160 लोगों के बैठने की व्यवस्था है। जहाज का परिचालन करने वाले मास्टर वन ने कहा है कि इस क्षेत्र में पहली बार उपयोग में लाया जाएगा। जहाज के चलने की गति सीमा 45 से 50 किलोमीटर बताया जा रहा है। जहाज संचालक ने यह भी बताया है कि पहले साहेबगंज से मनिहारी और फिर आगे साहेबगंज से पटना तक इस जहाज को चलाया जाएगा। पटना के लिए परिचालन शुरू होने पर इस जहाज का कहलगांव, bhagalpur, sultanganj, mokama और फतुहा में ठहराव होगा। साहेबगंज से पटना जाने में इस जहाज को छः से सात घंटा लगेगा, लेकिन खुशी की बात यह है कि अब आप चाहें तो आप पानी के रास्ते पटना जा सकते हैं या फिर sultanganj, mokama, bhagalpur, कहलगांव, कहीं भी अगर आपको जाना हो तो आप पानी के रास्ते होते हुए आप इन जगहों पर पहुंच सकते हैं, क्योंकि यह बिहार वालों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन और खुशनुमा यात्रा होने वाला है।